आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ये देखिए, ये जो बोर्ड है Motherboard, इसको कैसे इसके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, जो फर्स्ट बेसिक जो फंडामेंटल होता है साफ करने का। जैसे इसमें कोई प्रॉब्लम आया तो आपको इसमें सबसे पहले क्या करना है, कोई भी डिजिटल अगर Motherboard है या कोई भी लॉजिक बोर्ड है या कोई भी कार्ड है, तो उसको सबसे पहला जो होता है कि जैसे बेसिक रूप से पहला ट्रीटमेंट क्या किया जा क्या किया जाता है, तो हम सबसे पहले आज इसी के बारे में बताएंगे। जो रिपेयरिंग तो बाद में किया जाता है, प्रॉब्लम क्या है, लेकिन अगर बहुत ही पुराना सेट है या कुछ दिन का यूज किया सेट है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, यानी फर्स्ट ट्रीटमेंट, उसको हम आज इस वीडियो में दिखाएंगे। देखिए, सबसे पहले ये हमारे हाथ में सैमसंग का Motherboard है, एल ई डी टी वी का, जैसा कि हमने अभी इसके पहले बताया था और आप लोगों ने काफ़ी उसे मन से देखा है और ऐसे देखते रहिए। हम एक से एक जो आपको इसके बारे में, टेक्नोलॉजी के बारे में बताएंगे, जो कि आपको कहीं भी ये चीज़ें नहीं मिली होंगी, जो एक बहुत ही काम यानी हेल्प करेगा आपको इस फील्ड में। तो आज इस वीडियो में पहले हम इसको वॉश करने का तरीका बताते हैं और कितने तरीके से इसे वॉश किया जाता है और इसको वॉशिंग करने से क्या फ़ायदा होता है और इसके प्रॉब्लम कैसे दूर होते हैं। तो सबसे पहले चलिए, एक तो नॉर्मल तरीका हमने बताया था अपने एक वीडियो में, जो नॉर्मल पानी से धुलते हैं, लेकिन उसके भी हम ऑप्शन बताएंगे कि जो हमने इस पे भी प्रैक्टिकली किया है और इसको भी जाना है और समझा है, जो आपके साथ शेयर करेंगे आज की वीडियो में। तो चलिए दिखाते हैं सबसे पहले इसे कैसे वॉश करते हैं।
अब यहाँ पर देखें, ये है Motherboard और इसको धुलने के लिए जो ज़रूरत लगता है तो यहाँ पे हम इसको दो ब्रश लिए हैं और ये है जो जिससे मंजन किया जाता है, ये ब्रश है। इसे हमने ये हीटिंग देकर यहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ा कर लिया है, जो कि धुलने में ऐसे ये ये ऐसे सीधा रहता था, तो यहाँ पे हमने इसे हीट करके टेढ़ा कर लिया है, जो कि आप भी कर सकते हैं। ये है इसका ऐसे। और एक ब्रश ये है कि जहाँ पे मान लीजिए ये बीच में यहाँ ये ब्रश तो जाएगा नहीं, ये अंदर, तो इसको इसकी सहायता से यानी इसके हेल्प से इसके अंदर ऐसे इसे साफ़ कर सकते हैं यहाँ पे, तो काफ़ी ये हेल्प करेगा ये ब्रश। चलिए तो आ गए हम किचन में। यहाँ पे ये दिखा दें, ये देखिए हमने इसे जो है यहाँ पे इस पानी को गर्म किया है। अब यहाँ पे अब इस पीसीबी को क्या करेंगे, ऐसे सीधे इसमें ऐसे डाल देंगे, यानी ये पानी देखिए गर्म हो रहा है ना, ये ऐसे इसमें देखिए, ठीक है।
अब इतना कोई गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम ऐसे बंद कर देते हैं गैस। अब ये नॉर्मल है, ये आपको इसलिए दिखाएं। अब यहाँ पे इस पीसीबी को ऐसे हम उठा लेंगे ऐसे, और इसे इसमें पलट देंगे। ये कैमरा भी हाथ से पकड़े हैं इसलिए अकेले ये करना पड़ रहा है। ठीक, अब इसको उठाने के बाद अब देखिए इसको ऐसे बाहर निकालेंगे और बाहर निकालने के बाद यहाँ पे एक हमारे पास ये व्हील सर्फ है जो ऐसे यहाँ पे थोड़ा सा इसको पानी से भिगो लेना है और ऐसे यहाँ पर लगा दें। पानी बहुत ज़्यादा आपको गर्म करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन एक टेम्परेचर तक रहे, नहीं बहुत ज़्यादा अगर गर्म हो जाएगा तो ये प्लास्टिक जो है टेढ़ा होने का डर रहता है, यानी एक फिक्स टेम्परेचर पे। अब देखिए इधर जैसे हमने यहाँ पे इस सर्फ को लगाया तो अब ये क्या है कि ये बीच में ये ब्रश जाएगा नहीं ये। अब इसके लिए हम इस ब्रश को इस्तेमाल करेंगे ये, ठीक है, और इसी के द्वारा ऐसे यहाँ पे इसके अंदर, अब ये मान लीजिए ऐसे फैल रहा है तो इसको ऐसे पकड़ लेंगे और इस तरीके से इसे, ये कभी कभी यू एस बी सॉकेट भी काम नहीं करता और ये एच डी एम आई ये सॉकेट, तो इसके अंदर भी आप जो है इसको ऐसे साफ कर सकते हैं। ठीक, अब इसको पलट लेते हैं और फिर ये ब्रश लेते हैं। अभी आपको बताते हैं रीजन क्या है गर्म पानी का, कि हमने गर्म पानी क्यों लिया है। रोक दो। आईसी के पिन के साइड में आपको ऐसे ब्रश जो ये, क्योंकि ऊपर से हीट सिंक है तो इसको जो है ऐसे जहाँ पे पिन है इसका तो अंदर तक ये मान लीजिए अंदर नहीं पहुंच रहा तो आप यहाँ पे इसका इस्तेमाल करें इस हीट सिंक के अंदर ऐसे।
और इसे कुछ देर तक ऐसे इसे क्लीन करें चारों तरफ से, जहाँ पे इसके पिने निकले हुए हैं, पिने थी। अभी हम और भी जो इसके रूल हैं, नियम है, उसको हम अभी आपको बताते हैं। अब इसे हम धुल सकते हैं। देखिए, पीसीबी हाथ में ना रख के ऐसे आप नीचे किसी सरफेस पे रख के और इसे बहुत ही अच्छे ढंग से इसे ऐसे क्लीन कर सकते हैं। अब इसे और भी अगर हो चाहिए तो ऐसे आप इसे यहाँ पर देखें, यहाँ ऐसे ट्यूनर पे इसको ऐसे पकड़ लेंगे। आप अपने सुविधा अनुसार इसे पकड़ सकते हैं। गर्म पानी इसमें हम इस जग में डालते हैं। हाँ, अब ये थोड़ा सा पानी इसमें, ये हल्का हल्का पानी डाल के और इसको ऐसे साफ करना। देखिए, आप ठंडे पानी से धुल सकते हैं ऐसे। अभी तो ब्रश को भी धुल लेंगे। अब देखिए पहले का और इस समय का क्लियरिटी देख सकते हैं। इसमें यहाँ पे जो भी लगे थे डट्स वो सारे चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गए। अब इसको ड्राई करेंगे हॉट ब्लोअर से। का हॉट ब्लोअर है, इसी को हम यहाँ पे यूज करेंगे। अभी अगर आपके पास ये हॉट ब्लोअर ना हो तो आप इसे धूप में सुखा सकते हैं।
अब इसको हम यहाँ पे बंद कर देते हैं। और बंद करने, क्योंकि इस समय मान लीजिए हीटिंग है तो कोई भी कंपोनेंट अगर लूज है तो आपका इधर उधर खिसकने का एस एम डी डर रहता है, तो थोड़ी देर इसे रुक जाए और ठंडा होने दें इसे। फिर उसके बाद हम इसको उठा लेंगे और ऐसे देखें, इधर से भी आप इसकी ड्राई कर सकते हैं इधर से, कि अगर ज़्यादा हीट करेंगे बैक साइड से तो ये सारे कंपोनेंट नीचे गिर जाएंगे, क्योंकि पीसीबी ओवर हीट हो जाएगी। अब इसका लाइट देखें पीसीबी का, पहले का और अब का, इसकी चमक देख सकते हैं। ठीक, ये इसी तरीके से हमको ये क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद जो है, इसके बाद अब कोई भी प्रॉब्लम हो अब आप उसे टेस्ट आउट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम इसी से सही हो जाते हैं। वो कौन कौन सा प्रॉब्लम है हम अगले वीडियो में दिखाएंगे, बताएंगे आपको।
अब देखिए, जैसा कि आपको दिखाए कि इसको जो धुले हैं तो धुलने का जो तरीका है ये इसलिए दिखाए कि अभी मान लीजिए किसी के पास हार्ट ब्लोअर नहीं है, तो हार्ट ब्लोअर ये हमारा जो था एक हज़ार वाट का था, तो ये वन थाउजेंड का जो ये हार्ट ब्लोअर है ये आपका जो है बहुत ही फास्ट इसको जो है ड्राई कर देगा, सुखा देगा पीसीबी को। यानी कोई भी पानी अगर आप ठंडे पानी से भी अगर धुले हैं तो इसको क्या होगा कि ये बहुत ही फास्ट इसे ड्राई कर देगा, जिससे पानी कहीं पे रुक नहीं पाएगा, ना ही मॉइस्चर पकड़ पाएगा। और जो पहला ऑप्शन आपको बताएं गर्म पानी से, गर्म पानी से इसलिए बताएं कि इसमें जैसे तेल टाइप का कोई चीज़ होता है तो वो चीज़ें क्या होता है, ठंडे पानी से या सर्फ से वो चीज़ें कभी-कभी क्लियर नहीं होता, वो धुल नहीं होता, यानी उसे ठीक से धुला नहीं जाता। तो इससे क्या होता है, गर्म पानी से क्या होता है कि उसके लेयर जो हैं, जो हमारा जो उस पर चिपका हुआ है पीसीबी पे, क्योंकि पीसीबी के ट्रैक से जो कई ट्रैक पास हो रहे हैं उससे नज़दीक से, तो इतने सेंसिटिव ट्रैक होते हैं लो वोल्टेज के कारण, क्योंकि कोई भी डिजिटल अगर डिज़ाइन किया हुआ है, माइक्रो प्रोसेसर है, तो ये पूरा आइसोलेटेड अगर पीसीबी नहीं है तो उसमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है कि ये जब वो मॉइस्चर उस पर घेर लेता है और पकड़ लेता है पीसीबी के लेयर के ऊपर ट्रैक में, तो बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसे दिखेंगे, आपको लगेगा कि आईसी फॉल्ट है, लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि लगना यानी हमको लगना और होना दोनों में अंतर होता है। कि यानी जो ये इसका सेंसिटिव एरिया है, सेंसिटिव एरिया मात्र उसके इंटरनल जो ट्रैक गुजर रहे हैं और ऊपर से उसकी जो नमी है वो उसको डिस्टर्ब करती है ट्रैक को, और वही सारे सिम्टम आपको पूरे Motherboard पे देखने को मिलेगा। वो एक्चुअली वो कोई फॉल्ट तो है नहीं, इसलिए वो आपको तरह तरह के फॉल्ट दिखाएगा, अजीबो टाइप का फॉल्ट दिखाएगा। आप यहाँ ढूंढेंगे, यहाँ ढूंढेंगे, सिर्फ वोल्टेज ढूंढेंगे। तो सबसे जो मैंने ये फर्स्ट प्रिकॉशन आपको बताया है, ये फर्स्ट ट्रीटमेंट, ये इसका अगर बहुत ही ओल्ड है तो एक बार इसे ज़रूर ये चीज़ को ट्राई करें, और ये बहुत ही प्रॉब्लम आपको सॉल्व कर देगा, बहुत सारे प्रॉब्लम। क्योंकि मार्केट में भी बहुत ऐसे पीसीबी मिलते हैं जैसे जो लोग रिजेक्ट निकाल दिए तो काफ़ी परेशान होकर निकाले कि इसमें फॉल्ट है पीसीबी, और वही पीसीबी इस समय तो इलेक्ट्रॉनिक मशीनें आ गई हैं जिसमें इसको पीसीबी को रख दें और ये अपने आप क्लीन हो जाता है। उसमें क्या होता है कि हम बताएंगे कि इसे अल्ट्रावायलेट रेज के द्वारा भी इसके मॉइस्चर को दूर किया जाता है और उससे भी क्लियर देखा जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। ये हमारा जो जो मैंने बार बार इसका नाम लेता हूँ अल्ट्रावायलेट रेज, ये एक ऐसी किरण है, ये ऐसा एक रेज है कि इससे आप बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वो अलग टॉपिक है, फ़िलहाल आज इस पे हम जो आपको बताए हैं ये आपका बहुत ही हेल्प करेगा। बहुत सारे ऐसे बोर्ड होंगे आपके जो जैसे आपको बेसिक बताया जाता है कि मान लीजिए आप जाने कि ये हमारा इतना बोल्ट होना चाहिए, इतना बोल्ट होना चाहिए, आप उसी बोल्ट के आधार पे फॉल्ट को ट्रेस आउट किए, लेकिन वो एक्चुअली वो बोल्ट जो है उस Motherboard के हिसाब से बताया जाता है जिस पे वो हर जगह ये चीज़ें लागू नहीं होती, क्योंकि आप एलजी में देखेंगे अलग है। अभी इस समय जो चाइनीज़ Motherboard आ रहे हैं उनमें देखें वो कुछ प्रॉब्लम उसमें अलग आ रहे हैं जिसकी टेस्टिंग आपको अलग टाइप से देखने को मिलेगा। तो हर जगह ये कंपनी के द्वारा ये सारे सिस्टम चेंज कर दिए जाते हैं। आप देखे होंगे कि जो सीआरटी का काम किए होंगे, जो फिलिप्स में समय जो उसका डिज़ाइन होता था सीआरटी टीवी के लिए, जो टीवी किट होती थी, उसमें क्या होता था, इतनी सेंसिटिव होती थी वो एरिया कि उसमें अगर कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो तुरंत प्रोडक्शन में, मतलब कहने का मतलब कि अगर पूरे पीसीबी में अगर कहीं भी दर्द होता था तो वो क्या होता था, तुरंत वो बंद हो जाता था।
इतना पूरा प्रोटेक्ट करके जो है फिलिप्स वाले ने डिज़ाइन किया था। और जैसे जप्पा फिलिप्स का और वो क्या नाम है, और भी ऐसे टाइप के हमने देखे हैं जो लॉन्ग टाइप के पीसीबी, जो लोग सी आर टी का काम किए होंगे वो जानते होंगे फिलिप्स की जो डिज़ाइन थी उस समय। तो बहुत सारी कंपनियां अपना जो माइंड इस पर जो सेंसिटिव डिवाइस होते हैं उस पर ये काम, चाहे मोबाइल का हो, चाहे ये एंड्रॉयड का हो, चाहे normal L C D L E D T V का हो, कोई भी सेंसिटिव एरिया है तो वो वॉश करना ज़रूरी होता है, क्लीन करना। उसके बाद अब आप इस पर फॉल्ट को टेस्ट आउट कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब इसका भी रीज़न बताएंगे, ये है इंटरनल, ठीक। तो अगले वीडियो में बने रहें। देखिए ये प्रोसेस ऐसा नहीं कि केवल L C D L E D पे ही लागू होता है, ये आपका चाहे एसी का पीसीबी हो, चाहे लैपटॉप का हो, चाहे मोबाइल का हो, या कोई भी सेंसिटिव डिवाइस अगर है, उनके अगर पीसीबी हैं डिजिटल, तो उसमें क्या है कि लॉजिक बोर्ड या कोई भी बोर्ड, मदरबोर्ड, उसमें ये जो है पहला फर्स्ट जो है ट्रीटमेंट यही होना चाहिए। इसके बाद आप चाहे फॉल्ट को चेक करें, चाहे क्या प्रॉब्लम है उसको देखें, ये भी बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अगर बोर्ड फ्रेश है, कम दिन का सेट है, तो कोई इशू नहीं है, वो देखने से ही मालूम हो जाता था, मालूम हो जाता है इसका हालत, ठीक है। लेकिन ये भी क्यों होता है इसको भी जानना ज़रूरी है, जो हमने इस पे बताया है, इसका भी रीज़न है और ये हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे।